Hello everyone, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my YouTube channel Shezu's corner. So आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ ये डिलीशियस chicken pizza rice की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। सो, चलिए ये डिलीशियस डिश को ट्राई करते हैं। सो, सबसे पहले हम ग्रेवी को तैयार करेंगे। तो मैंने एक पैन ले लिया है, उसके अंदर मैंने two to three tablespoon oil को गरम कर लिया है। उसके बाद मैंने जिंजर और गार्लिक को ऐसे छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लिया था और हम इसे थोड़ी देर भुनेंगे। इसे ज़्यादा नहीं भूनना है, हमें इसका फ्लेवर बचा के रखना है। ये चाइनीज़ चीज़ों में ये फ्लेवर बहुत अच्छा काम करता है। उसके बाद मैंने हाफ़ कैप्सिकम ली है और हाफ़ कैप्सिकम को मैंने इसे छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लिया था और मैं इसे थोड़ी-थोड़ी देर में चलाऊंगी। हमें इसे क्रंची ही रहने देना है, हम इसे बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं करेंगे। उसके बाद मैंने कैबेज को भी छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लिया था और हम इसे भी क्रंची ही रहने देंगे, बस थोड़ा सा स्टर करेंगे। इसके बाद मैंने चाइनीज़ सॉल्ट ऐड किया है, आपकी मर्ज़ी है, आप यूज़ करना चाहें तो कर सकते हैं। उसके बाद मैंने यहाँ पे वन टीस्पून ब्लैक पेपर को यूज़ किया है। ब्लैक पेपर बहुत अच्छा टेस्ट देती है चाइनीज़ डिशेस में। उसके बाद आप आपके अकॉर्डिंग सॉल्ट ऐड कर लीजिए। मैं ये सेवन टू एट परसेंट के लिए बना रही हूँ, इसलिए मेरी क्वांटिटी ज़्यादा है। यहाँ मैंने सेवन फिफ्टी ग्राम्स चिकन को यूज़ किया है। चिकन को मैंने जिंजर गार्लिक पेस्ट और सॉल्ट और one and half cup water से उबाल लिया था और इसके अंदर स्टॉक भी मैं उसी का यूज़ कर रही हूँ, चिकन का स्टॉक यूज़ कर रही हूँ मैं। और यहाँ हम इसे उबलने तक पकाएंगे। अब मैंने इसके अंदर one teaspoon chilli paste use किया है, ये फ्रेश चिली पेस्ट है। और इसके बाद मैंने tomato ketchup four teaspoon use किया है। हमें थोड़ा सा स्वीट फ्लेवर भी चाहिए इसलिए। उसके बाद मैं यूज़ करूँगी डार्क सोया सॉस, वो मैं दो टीस्पून यूज़ करूँगी। उसके बाद मैंने ग्रीन चिली सॉस यूज़ किया है, वो मैं थ्री टीस्पून यूज़ करूँगी। उसके बाद मैंने रेड चिली सॉस यूज़ किया है, वो मैं फोर टीस्पून यूज़ करूँगी। उसके बाद हम इसे चलाते हुए पकाएंगे।
ये देखिए उबाल आ रहा है। अब मैंने इसमें ऑरेंज रेड कलर यूज़ किया है, क्योंकि हमारे राइस वाइट होंगे तो हमारी ग्रेवी रेड कलर की होगी और हम इसे उबलने तक पका रहे हैं। अब मैंने इसके अंदर two teaspoon chilli flakes use किया है। अब ग्रेवी को थिक करने के लिए मैंने टू टीस्पून कॉर्नफ्लावर को पानी में घोल कर अंदर ऐड किया है, जिससे हमारी ग्रेवी थिक हो जाएगी। अब आपके अकॉर्डिंग कॉर्नफ्लावर को यूज़ कर सकते हैं। ये आप देख सकते हैं हमारी ग्रेवी रेडी हो चुकी है। अब मैंने इसके अंदर कोरिएंडर लीव्स थोड़े स्प्रिंकल कर दिए हैं और थोड़ी सी स्प्रिंग अनियन स्प्रिंकल कर दी है। ये हमारी ग्रेवी यहाँ रेडी हो गई। और अब हम स्टार्ट करते हैं हमारे राइस से। तो मैंने एक पैन ले लिया है। अब आपके अकॉर्डिंग ऑयल यूज़ करें। और उसके बाद मैंने इसके अंदर यूज़ किया है पहले के ही तरह और जिंजर और गार्लिक को चॉप करके अंदर डाल दिया है। इसे मैं थोड़ा थोड़ा भूनूँगी। और ये मैं सेवन टू एट परसेंट के लिए बना रही हूँ, इसलिए मेरी क्वांटिटी बढ़ जाएगी। और यहाँ मैं फ्रेश चिली पेस्ट यूज़ करूँगी। आप हमेशा जब भी चाइनीज़ Chinese food बनाएं तो हमेशा जो हमारे जो स्पाइस है वो आप फ्रेश ही यूज़ करें। इसके बाद मैंने यहाँ पे सूखी लाल मिर्च अंदर ऐड की है, जिससे फ्लेवर हमारा थोड़ा स्मोकी आएगा। इसके बाद मैंने वन एंड हाफ कैप्सिकम को ऐसे कट कर लिया था और अब हम इसे अंदर भूनेंगे। हमें क्रंची ही रखना है, बहुत ज़्यादा हम सॉफ्ट नहीं करेंगे, क्योंकि Chinese food में हमारे हमारे जो वेजिटेबल्स होते हैं वो क्रिस्पी और क्रंची जैसे होते हैं, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं होते। अब मैंने इसके अंदर स्प्रिंग अनियन भी यूज़ किए हैं। स्प्रिंग अनियंस अंदर बहुत ज़्यादा अच्छा फ्लेवर ऐड करते हैं, तो हमें भी इसे बहुत ज़्यादा हमें इसे बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं करना है, हम थोड़ा थोड़ा सा पका लेंगे। और हमें कैबेज को भी ऐसे कट करके मैंने अंदर ऐड कर लिया है। कैबेज को भी हम बहुत ज़्यादा नहीं पकाएंगे, इसे भी हम थोड़ा सा क्रंची रहने देंगे और इसे हिलाते हुए हम पकाना है। ज़्यादातर Chinese food हमें हाई फ्लेवर पे ही बना हाई फ्लेम पे ही बनाना होता है। उसके बाद मैंने इसके अंदर सॉल्ट ऐड किया है। उसके बाद वन टीस्पून मैंने ब्लैक पेपर भी ऐड की है। अब हम इसके अंदर राइस ऐड करेंगे। राइस आप आपके अकॉर्डिंग ऐड कर सकते हैं। मैं सेवन टू एट परसेंट के लिए बना रही हूँ, इसलिए मेरी क्वांटिटी ज़्यादा है। आप आपके हिसाब से क्वांटिटी यूज़ कर सकते हैं।
उसके बाद मैंने यहाँ पे सोया सॉस अपने अकॉर्डिंग यूज़ किया है। फिर भी ये टू टू थ्री टीस्पून हो सकता है। और मैंने उसके बाद रेड चिली सॉस भी यूज़ किया था और ये भी टू टू थ्री टीस्पून हो सकता है। बस यहाँ पे हमें राइस को ऐसे मिक्स कर लेना है। सारे फ्लेवर्स हमें एक दूसरे में मिल जाए तब तक मिक्स करना है। उसके बाद मैंने एक फ्राई पैन ले लिया है। उसके बाद मैं अंदर एग्स ऐड करूँगी। हमारी ग्रेवी ओनली चिकन में है और हमारे राइस ओनली एग्स में है। यहाँ मैं फोर एग्स यूज़ कर रही हूँ। आपको ये मेरा वीडियो कैसा लग रहा है या प्लीज़ कमेंट में बताना मुझे। आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ इसे लाइक भी कर देना और प्लीज़ मुझे सपोर्ट करना बिल्कुल भी मत भूलिए। और इसके बाद मैंने इसके अंदर ब्लैक पेपर और सॉल्ट ऐड कर दिया था और हम इसे अब पूरी तरीके से छोटे छोटे पीसेस में जब तक नहीं हो जाएगा तब तक हम इसे चलाते हुए पकाएंगे। आप देख सकते हैं कैसे एग ऐसे छोटे छोटे पीसेस में डिवाइड हो चुके हैं। प्लीज़ मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। My channel Shezu's corner, मेरी चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और मैंने सारे एग्स को अंदर ऐड कर दिया है और अब हम इसे मिला लेंगे। अब चलिए हम इसकी प्लेटिंग करते हैं।